Hello students, welcome to Little Explorers. In this session हम जानेंगे NCERT class 6 science chapter 1 भोजन यहाँ कहाँ से आता है का SOLUTION. इस चैप्टर में जितने भी क्वेश्चन हैं उन प्रश्नों के उत्तर को हम समझेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन है आपका, क्या सभी जीवों को एक ही किस्म के भोजन की आवश्यकता होती है? तो आंसर आपका हो जाएगा नहीं। विभिन्न जानवर अपनी शरीर की संरचना तथा आंतरिक अंगों के अनुसार विभिन्न प्रकार के भोजन खाते हैं। जीवों द्वारा खाए जाने वाले भोजन के आधार पर मुख्यतः उनको तीन श्रेणियों में विभाजित किया जाता है। सबसे पहले शाकाहारी, मांसाहारी और सर्वाहारी। तीन पार्ट में डिवाइड करेंगे। शाकाहारी जो जंतु केवल पादप खाते हैं उन्हें शाकाहारी कहते हैं, जैसे हिरन, तोता, गाय आदि। मांसाहारी जो जंतु केवल जंतुओं को खाते हैं उन्हें मांसाहारी कहते हैं, जैसे शेर, चीता, चील आदि। लास्ट है आपका सर्वाहारी, जो जंतु पादप तथा दूसरे प्राणी दोनों को ही खाते हैं उन्हें सर्वाहारी कहते हैं, जैसे कुत्ता, कौआ, बिल्ली आदि। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर सेकंड, पांच पौधों के नाम लिखिए तथा बताइए इनके कौन से भाग का उपयोग खाद्य पदार्थ के रूप में होता है। तो सबसे पहले हम लिखेंगे पौधों के नाम और उसके आगे हम लिखेंगे कि हम उस पौधे के कौन से भाग को खाते हैं। तो हमने लिया है यहाँ पे पाँच से ज़्यादा है। सेब, सेब को हम फल के रूप में खाते हैं। आम, आम भी हम फल के रूप में खाते हैं। आलू, आलू को हम, आलू जो है वो एक पौधे का तना होता है, तो हम कह सकते हैं कि आलू को हम तना के रूप में खाते हैं। नेक्स्ट है गाजर, गाजर पौधे का जड़ होता है, तो गाजर को हम जड़ के रूप में खाते हैं। नेक्स्ट है आपका पालक, पालक के पौधे का हम पत्तियों को खाते हैं। गेहूं नेक्स्ट, जिसको हम बीज के रूप में खाते हैं। और लास्ट है आपका फूल गोभी, फूल गोभी का जो पौधा होता है उसमें जो फूल गोभी होता है वो उस प्लांट का फूल होता है, तो फूल गोभी को हम फूल के रूप में खाते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन को जानेंगे। इसमें आपको कॉलम वन और कॉलम टू दिया हुआ है, जिसको आपको करना है मैच। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम चारों ऑप्शनों को एक बार रीड करेंगे, पढ़ लेंगे। तो चलिए रीड करते हैं। दूध, दही, पनीर, घी। तो अब इसमें यहाँ पे चारों ऑप्शनों को आप पढ़ेंगे। दूसरे जंतुओं को खाते हैं, पादप एवं पादप उत्पाद खाते हैं, सब्जियां हैं, सभी जंतु उत्पाद है। तो देखिए जो दूध, दही, पनीर और घी है वो सभी क्या है, जंतुओं से प्राप्त होने वाले उत्पाद है, तो ये इससे मैच हो जाएगा। अब हम नेक्स्ट देखेंगे पालक, गोभी, पालक, फूलगोभी, गाजर, ये क्या है, तो ये सब्जियां हैं।
नेक्स्ट है शेर एवं बाघ, तो ये क्या करते हैं? ये दूसरे जंतुओं को खाते हैं। नेक्स्ट है आपका शाकाहारी, तो लास्ट हमारा क्या बचा? पादप एवं पादप उत्पाद खाते हैं। तो पादप और पादप उत्पाद खाने वाले जो जानवर होते हैं उनको हम शाकाहारी कहते हैं। तो ये नीचे दिया गया है, आपको मैच करके इस यहाँ से आप देखेंगे। अब हम आगे बढ़ेंगे। इसमें है क्वेश्चन नंबर फोर आपका, रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। इसमें आपको सबसे पहले क्या करना होता है, ये जो है आपका ऑप्शन, इनको आपको रीड करना है। शाकाहारी, पादप, दूध, गन्ना, मांसाहारी। अब आप एक एक करके यहाँ से रिक्त स्थानों को पूरा पढ़ेंगे और ऊपर जो आपके पास ये ब्लैंक में ये भरने के लिए दिया गया है, इसके सहायता से हम इनको पूरा करेंगे। सबसे पहले है बाघ एक है क्योंकि यहाँ केवल मांस खाता है, तो मांस खाने वाले को हम क्या बोलेंगे? मांसाहारी। तो ये हमारा फर्स्ट हो गया मांसाहारी। इसके बाद मांसाहारी हमारा फर्स्ट हो गया, तो यहाँ पे मैंने वन लिख दिया। नेक्स्ट है हिरन केवल पादप उत्पाद खाता है और इसीलिए इसे जो पादप उत्पाद खाते हैं उनको क्या कहते हैं? शाकाहारी। तो यहाँ पे टू लिख दिया मैंने, ये यहाँ पे आ जाएगा शाकाहारी। तोता केवल उत्पाद खाता है, तो तोता केवल पादप उत्पाद खाता है। नेक्स्ट है जो हम पीते हैं प्राय गाय, भैंस या बकरी से प्राप्त होता है, इसीलिए यहाँ जंतु उत्पाद है। तो हम इसमें से देखिए क्या है, पीते हैं हम क्या पीते हैं? दूध। तो ये आपका फोर्थ नंबर पे आ जाएगा दूध। नेक्स्ट है आपका हमें चीनी मिलती, चीनी से मिलती है, किससे आपको चीनी मिलती है? तो लास्ट ऑप्शन आपका बचा है गन्ना, तो गन्ना से हमें चीनी मिलती है। ये आपका SOLUTION यहाँ पे दिया गया है, आप इसके अकॉर्डिंग अपने नोटबुक में नोट करेंगे और इसको सीखेंगे। इसके अलावा अगर आपको पूरा चैप्टर समझना है तो इस जो ये फर्स्ट चैप्टर है इसका पूरा डिस्कशन हो चुका है, आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसका लिंक मिल जाएगा। तो thank you for watching, do like share and subscribe for upcoming videos. Do subscribe, stay connected. Thank you.